जय श्री राम प्रेमी भक्तों, सुबह उठकर रोज केवल बस इतना करो, आपका जीवन न बदल जाए तो कहना। भक्तों, वास्तव में ही जो हम बताने जा रहे हैं, सुबह उठकर आपने यह इतना कर लिया तो वास्तव में ही आपका जीवन बदल जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन करना आपको पड़ेगा, क्योंकि भूख आपको लगी है तो रोटी आपको ही खानी पड़ेगी, तभी आपका पेट भरेगा। अब आपने करना क्या है, यह आप ध्यान से सुने और नियमित करें, फिर देखो आपका जीवन क्यों नहीं बदलता है। अवश्य बदल जाएगा, अवश्य। आपने सुबह उठ करके ना नहाने की ज़रूरत है, ना धोने की ज़रूरत है, केवल और केवल नींद खुलते ही और आप आराम से बैठ जाएं। अगर आप बैठ नहीं सकते हैं तो बिना तकिया के लेटे रहें। और सबसे पहले आप अपने माता पिता को और गुरु को प्रणाम करें। और गुरु को और माता पिता को प्रणाम करने के बाद में आप जैसा भी जानते हैं, जैसा भी आपके गुरु ने बताया है, और या किसी का गुरु है भी नहीं तो भी आप जैसा जानते हैं वैसा नाम जप करें। इसमें आपको केवल और केवल विश्वास, श्रद्धा और भाव की आवश्यकता है। अगर आपने नियमित सुबह रोज उठ कर के यह काम कर लिया तो वास्तव में ही आपका जीवन बदल जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। क्योंकि लोग सुन तो लेते हैं और पढ़ भी लेते हैं, लेकिन अपने जीवन में उतारते नहीं हैं। जो अपने जीवन में उतार लेते हैं वास्तव में ही उनको वह मिल जाता है जो उन्हें चाहिए, और जो लगातार लगे रहते हैं उनको वह मिलता है जो उनकी सोच से परे होता है। लेकिन लोग इतना भी नहीं कर पाते हैं, दुखों में रहते हैं, परेशानियों में रहते हैं, अशांति में रहते हैं और चाहते क्या है, शांति मिले, सुख मिले और हमें धन दौलत मिले, ऐश्वर्य मिले, लेकिन करना कोई नहीं चाहता है। अगर कोई कर ले और नियम से कर ले, और नियम से करने के साथ साथ उसमें अपनी श्रद्धा और भाव और विश्वास को उड़ेल दे, उनको साथ में ले ले, तो भक्तों हम इतना कह सकते हैं, ज़्यादा नहीं कह सकते हैं, कुछ ही दिनों में ही जीवन बदलना शुरू हो जाएगा। और आपको पूरा जीवन अगर आप लगातार करते रहे तो आपको दुख मिलेगा नहीं, कभी हानि मिलेगी नहीं, आपको कभी अपयश मिलेगा नहीं, आपको किसी की किसी भी तरह की संसार की कोई वस्तु जो चाहिएगी वह मिलनी शुरू हो जाएगी आपकी इच्छा के अनुसार। तो आप बस सुबह यह इतना काम करें और अपने जीवन को बदलें और जीवन को आनंदमय बनाएं। अर्जी हमारी है, मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।